है गैस कैसे हो आप लोग में आ गए हो और एक वीडियो लेकर एडिक्टर यूटब चैनल के लिए तो इस वीडियो में बात करूंगा बेस्ट बैटरी फोन अंडर 25,000 के बारे में जो की है मेरे मुटा विक वान प्लस नौर सी फोर और इस फोन में सबसे बरिया बैटरी है ज बहुत दिन से यूज़ कर रहा हूँ और भी बहुत सरे फोन से यूज़ किया हूँ पहले लेगिन इस फोन जैसा बैटरी मुझे नहीं मिला है और डेफिनेटली जैसे स्मार्ट फोन का बैटरी होता है उससे कही गुना बैटरी मिलना है वाला है इस OnePlus Nord C4 में तो इस वीडि तो जरू मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजेगा क्योंकि मैं ऐसा वीडियो लाता रहता हूँ चैनल पर तो सबसे पहले इस फोन का बैटरी में सबसे बड़ी है जो चीज है वह 5500 मिलियंपर का बैटरी है जो की बहुत ज़्यादा है कोई भी नॉर्मल फोन से नटिंग फोन वान या कोई भी फोन जो इस रेंज में आता है और 5500 मिलियंपर मतलब आप बैटरी को थोड़ा लंबे समय टेक यूज कर सकोगे हेवी उजज में भी एक दिन से ज़्यादा आपको बैटरी बैक अप मिलने वाला है और डेफिनिटली इस फोन में कुछ ऐसा फीचर से बैटरी रिलेट है जो इस फोन को सबसे बड़िया फोन ब बैटरी को फूल चार्ज करने के बाद आप फिर से बैटरी वेकप पाते हो देर दिन का या दो दिन अगर आप मॉडरेटली यूज करते हो तो डेफिनिटली इस फोन का जो बैटरी हो सबसे बड़िया लगा मुझे और डेफिनिटली आपको चार्जिंग स्पीड भी बहुत ज्यादा पार्ट्स में डिवाइड़ है तो एक साथ दो टीन पार्ट्स चार्ज होता है इसलिए बहुत जल्दी बैटरी चार्ज हो जाता है और एक चीज़ मैं नोटीस के बैटरी चार्जिंग के टाइम पर उटना हीट भी नहीं होता है क्योंकि मैं नठीं फोन बैटरी इसका चार्ज होने में बहुत टाइम लगता है तो इसका बैटरी चार्ज होने में एराउंड वान आवर टेन मिनिस लगता है और इसका बैटरी चार्ज होने में 25 टू 26 मिनिस में फूल चार्ज हो जाता है 0-100 तो एक चीज़ मैं नोटीस के नठीं फोन वान में ज में यूज किया गया है जो बहुत जल्दी चार्ज करता है तो हम लोग बहुत crazy speeds देखा है super work charging या आप बोल सक्ट हो work charging तो यह भी उस category में ही आता है आपका phone बहुत जल्दी charge हो जाएगा और definitely आपको battery backup भी बहुत अच्छा मिलने वाला इस phone का और एक चीज जो मैंने देखा कि इस phone का बैटरी है उसमें कुछ features भी दिया गया है ताकि आपका battery life prolong हो सके या फिर ज्यादा हो सके तो settings में जाकर अगर आप battery में जाते हो तो इधर पर बहुत सरा options आपको मिल जाएगा बैटरी मेंने चार्ज किया हो recently और बैटरी बूट अच्छे चल रहा है और power saving mode भी है इसका बैटरी health related कुछ feature है जैसे maximum capacity आप इधर पर देख सकते हो और 80% तक बैटरी को charge करके आपका phone stop हो जाएगा ऐसा भी एक feature है तो यह जो feature है इससे आपका बैटरी का charging 80% में बंद हो जाएगा और इसको अगर on करते हो आप बैटरी बहुत दिन तक चलने वाला है क्योंकि 100% charge होतके बाद भी अगर आप phone को charge करते हो तब phone का battery में pressure बढ़ता है stress होता है इससे बैटरी बहुत दिन तक नहीं चलता है अगर 80% में battery charging आप stop करते हो तो बैटरी का wear and tear नहीं होगा उतना बहुत दिन तक चलेगा और definitely अप आपका battery अगर 5,500 mAh हो तो आप यह option easily on कर सकते हो क्योंकि आपका battery बहुत एक दिन के उपर ही मिल सकते है 80% चार्ज करके भी और इगर पे एक smart charging option भी है आपका charging pattern है उसका मुटा भी चार्ज करता है ताकि आपका battery का long life मिले तो अगर आप इसको on करते हो तो यह डिजबल हो कोई एक ही on कर सकता हो मैं इसको top charging 80% ही on करके रखाओ और इधर पे smart traffic charging भी है अगर आपको 20 minutes के नीचे चार्ज करना है तो इसको on करके रख सकता हो बैटरी थोड़ा heat हो सकता है लेकिन आपका battery बहुत जल्दी चार्ज हो जाएगा जो कि बहुत कम phones में अभी देखने के लि तो actually optimization में चला जाता है जहाँ पर आपका wifi या फिर mobile लेटा off हो जाता है और कुछ-कुछ notifications भी delay हो सकता है लेकिन यह वाला battery को overnight drain से बचाता है और optimize battery use में अगर जाओगा तो इधर पर कोई भी app के लिए आप battery use को definitely optimize कर सकता हो कि आपको maximum battery मिले इस phone से तो यह सारे कुछ features है और बहुत अच्छे से इधर अब दीख सकते हो कितना screen time है क्या है सब का details आपको मिल जाएगा तो इसलिए यह phone को आप बोल सकते हो सबसे अच्छा battery वाला phone अभी तक 25,000 के नीचे जो OnePlus Nord C4 है नटिंग phone 1 में भी battery बहुत अच्छा था लेकिन time के साथ इसका battery उटना अच्छा नहीं है अभी और charging में भी बहुत time लगता है तो definitely OnePlus Nord C4 का battery backup मुझे बहुत ही बढ़िया लगा और ही चीज में आप लोग कुछ से शेयर करने वाला था तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाए तो जरू मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन को प्रेस कर दिजेगा क्योंकि मैं ऐसा वीडियो जलात रहता हूँ चैनल पर टाच के लिए बस इतने आप करेंशु बढ़ाए